जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? कल वाली वीडियो में आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कहा थोड़ा फेस ना ऐसे ब्लैक ब्लैक आ रहा है, तो उसके पीछे दो रीज़न है। एक तो मैं हूँ ही काला <laughs> और दूसरा ये कि मेरा सेटअप बन रहा है। थोड़ा सा मैं इनिशियल आपको एक पिक share कर देता हूँ, कैसा लगा मुझे बताना। तो वीडियो में थोड़ा सा मुझे लगता है आज सीरियस होकर बात करने की ज़रूरत है। और एज अ छोटा मोटा इन्फ्लुएंसर, मतलब वो मॉस्को वाला नहीं, काफ़ी सारे लोग हमारी वीडियो वो देखते हैं, ऑडियंस है, व्यूअर्स हैं, वो ना ऐसे मतलब कम एज वाले हैं। अगर मैं ग्राफ में हम लोग देख सकते हैं ना कि कितने एज से कितने एज वाले ज़्यादा देखते हैं, तो टेक चैनल को कम एज वाले स्टूडेंट्स ज़्यादा देखते हैं। और स्टूडेंट मतलब वो अभी ग्रो कर रहे हैं, वो भी ऐसे मतलब फेम भी चाहते हैं, एजुकेशन भी चाहते हैं और पैसा भी चाहते हैं। और इस चीज़ का फ़ायदा उठाया जाता है कई अलग अलग तरीके से। tiktok ban हो चुका है और 59 ऐप्स आप जानते हो ये सारी चाइनीज़ एप्लीकेशंस हैं। तो जेन्युइन सा और सीधा सा रीज़न है सिक्योरिटी से रिलेटेड, मतलब ये हमारे लिए खतरा है और ये हमारे डाटा को एक्सेस करते हैं, चाइनीज़ सर्वर पे अपलोड करते हैं, आप समझ ही सकते हैं, ये सब आप जानते हैं। और इन सारी एप्लीकेशंस में सबसे ज़्यादा लोग किस पे बात कर रहे हैं और काफ़ी सारे लोग खुश हैं, क्या है वो है tiktok ban. और मैं ये कहना चाहूँगा tiktok ban is not a solution. और इस बैन के बाद ना सबकी अपनी अपनी ऐसे रिएक्शंस हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि काफ़ी अच्छा हुआ भाई, इसको बैन होना ही चाहिए, चाइनीज़ एप्लीकेशंस बैन हो जानी चाहिए। और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि नहीं, ये बैन नहीं होना चाहिए था क्योंकि कुछ रियल टैलेंट भी है tiktok पे, एग्री है, और वो लोग कहाँ जाएंगे, लाइक क्योंकि tiktok एक ऐसा जरिया है जहाँ पे अगर किसी के अंदर कोई टैलेंट है, बिना एक्स्ट्रा मेहनत करे, एफर्ट करे, एडिटिंग वगैरह झमेला सेटअप वगैरह लाए बिना, वो अपने टैलेंट को दिखा सकता है और आगे जा सकता है। और कुछ लोग अलग अलग तरीके से मतलब ट्रोल कर रहे हैं कि क्या जो 30 करोड़ रुपए इन्होंने डोनेट किए थे tiktok वालों ने, क्या वो गवर्नमेंट वापस कर देगी। तो मतलब सबकी अपनी अपनी एक तरीके से रिएक्शंस हैं। लेकिन आपको थोड़ा सा सोचने की ज़रूरत है। tiktok ने अभी हाल ही में एक, मैं आपको एक नोटिस सा दिखा देता हूँ। ये यहाँ पे tiktok ने कहा है, मतलब tiktok को कहा गया है कि आप अपनी सफाई दे सकते हो हमें। और tiktok का भी कहना है, लास्ट लाइन में लिखा हुआ कि बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं अलग अलग कैटेगरी के जो हमारे प्लेटफॉर्म पे हैं और अच्छा काम कर रहे हैं इस तरीके से। और मुझे भी ऐसा लगता है शायद, देखो भाई शायद कह रहा हूँ मैं, मैं भी ये वीडियो आप बाद में देखो तो हालात पता नहीं क्या होंगे, शायद ये वापस आ सकता है क्योंकि ये लोग क्या करेंगे, जैसे पहले भी हुआ है, पॉलिसी में थोड़ा सा चेंज कर देंगे, कहेंगे हम अपना कचरा थोड़ा सा साफ कर देंगे, हम लोग ये करते नहीं, हम वो लोग वो नहीं करते, फलाना ढिमक्का, और ये वापस आ सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है। पर ये वापस आए ना आए ये हम साइड में रखते हैं थोड़ी देर के लिए। आप लोगों के जोश का अंदाज़ा यहीं से लग सकता है कि tiktok के ऊपर जो बैन की सिर्फ वीडियोस बनी, काफ़ी ज़्यादा लोग देख रहे हैं उसे, रीज़न ये है कि लोगों को पता है वो न्यूज़ की बैन हो चुकी है, 59 ऐप्स है, और ये भी पता है कि हर वीडियो में सिर्फ यही बताया जा रहा, फिर भी लोग देख रहे हैं, एक अंदर से खुशी मिल रही है। ओके, जो मैं कह रहा हूँ वो समझने की कोशिश करना, मैच्योर ऑडियंस होके गलत वे में जाओगे तो अलग होगा, क्योंकि tiktok पे भी कुछ रियल टैलेंट है, मैं एग्री करता हूँ, उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ, और यूट्यूब पे भी कुछ गलत टैलेंट देखने को थोड़े बहुत मिल जाते हैं। तो ये प्लेटफॉर्म टू प्लेटफॉर्म ऐसा नहीं कि कोई हंड्रेड परसेंट प्योर हो जाता है, बट हाँ tiktok मेरी नज़र में भी आज की डेट तक बात कर रहा हूँ, फ्यूचर में मे भी चेंज हो जाए, ये सब घटिया प्लेटफॉर्म है। अगर मैं आपको एक छोटा सा वीडियो दिखाना चाहूँगा, इस वीडियो को आप देखो, मैं थोड़ा ब्लर कर दूंगा, मैं किसी का फेस नहीं दिखाना चाहता। मुझे देख के लगता है वीडियो ये एक ही घर के हैं और ये भाई बहन होंगे और इस तरीके से वल्गर हरकतें कर रहे हैं और इसको मतलब अपलोड कर रहे हैं सोशल मीडिया पे। लोगों में अभी पता ही नहीं कि सोशल मीडिया पे क्या share करना चाहिए, क्या share नहीं करना चाहिए। इस तरीके से ये चीज़ें tiktok पे, और इससे इससे ज़्यादा इतनी ज़्यादा गिरी हुई चीज़ें tiktok पे आपको content मिलेगा आज की डेट में कि वो मैं दिखा भी नहीं सकता। वो जो लोग जिनको माँ बाप ने सोचा था हमारे घर लड़का पैदा हुआ है, बाद में लड़कियों वाली हरकतें कर रहे हैं, और जो लड़कियां पता नहीं कौन सी हरकतें कर रही हैं, लोगों को लगता है इनके व्यूज़ आ रहे हैं, लाइक्स मिल रहे हैं। tiktok पे ना इसलिए डिसलाइक का बटन नहीं है। अभी आप इस मेरी वीडियो को ढेर सारे डिसलाइक मार दो तो मुझे लगेगा हाँ मेरी बात गलत है, लोग एग्री नहीं करते। tiktok पे ऐसा है ही नहीं, अगर दस लाइक भी आगे लोगों को लगेगा हाँ यार मैं टैलेंट बहुत है मेरे अंदर, ये जो हरकतें कर रहा हूँ ये करने से लोगों को पसंद आ रहा है, लोग हंसते हैं, मजाक उड़ाते हैं। इस तरीके से वो कुछ लोग होते हैं मानसिक बीमार लोग जो ऐसे content को लाइक करते हैं। जब लाइक का ही बटन है उनकी भी क्या गलती है। तो इस तरीके से आ, उनको लगता है हम बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। और tiktok के प्लेटफॉर्म का अंदाज़ा यहीं से लग जाता है, tiktok अलग अलग क्रिएटर से कांटेक्ट कर रहा है आज की डेट में। मुझसे भी कांटेक्ट किया गया था कि आप हमारे प्लेटफॉर्म पे आ जाओ, हम आपको आते ही क्या करेंगे, वेरिफिकेशन, वो जो टिक का मार्क आता है ना वो दे देंगे, आपकी वीडियो को प्रमोट करेंगे। लेकिन ये लोग करते क्या है, आप इसी से अंदाज़ा लगा लो ना कि मतलब कोई लेवल ही नहीं है एक तरीके से। ये जो टिक है ना, जैसे यूट्यूब पे हंड्रेड के सब्सक्राइबर, एक लाख सब्सक्राइबर इकट्ठा होने के बाद मिलता है, और पहले एक लाख इकट्ठा करना कितना मुश्किल होता है, सब्सक्राइबर्स तक वीडियो इतनी रीच नहीं होती, मतलब आपको जाते ही मिली मिलाई खिचड़ी पक रही है। क्यों कर रहे हैं ये लोग? ताकि ये दिखा सके कि हमारा जो प्लेटफॉर्म है वो अच्छा प्लेटफॉर्म है। ये बैन होने वाले मुद्दे जब आते हैं ना, तभी इन्होंने अपने नो, जो ये नोटिस दिया ना, इसमें क्लियर लिख दिया कि नहीं भाई हमारे प्लेटफॉर्म पे भी महान लोग हैं, अच्छे क्रिएटर्स हैं, वो उस चीज़ का फ़ायदा उठाएंगे और कुछ सफाई देंगे और फिर अपनी कुछ पॉलिसी में चीज़ें बदलने की कोशिश करेंगे। हर बार जब भी कोई एप्लीकेशन फंसती है यही करती है या कोई भी चीज़। अब इससे प्रॉब्लम क्या होती है, जो यंग जनरेशन है, आप लोग जो बच्चे हो एक तरीके से टेंथ क्लास में, कोई एट्थ क्लास में है, मुझे पता है काफ़ी सारे लोग ऐसी वीडियो देख रहे हैं इस एज वाले, तो आप लोगों को लगता है कि भाई पैसा मुझे कमाना है और ये हरकतें करना कितना आसान है। हाय गाइस मैं हूँ सनी लियोनी, ये सब करना, पूरा कल्चर बर्बाद कर रहे हैं। मुझे ही पता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ धोती कुर्ता पहन के घूमो, आप समझ रहे हो ना। इन शॉर्ट tiktok जब खुद ही ऐसे क्रिंज कंटेंट को क्या करता है, मतलब प्रमोट करता है, क्योंकि उसको फ़ायदा होता है और लोग उसे ज़्यादा देखते हैं और लोग करते भी ऐसी हरकतें हैं काफ़ी सारे लोग। और उसकी वजह से क्या होता है, आप सब लोग जो मतलब अभी ग्रो करना चाहते हैं, ग्रो का मतलब पैसे कमाना चाहते हैं, क्योंकि इनको देख के बड़ा अच्छा लगता है ना कि ये तो मैं भी कर सकता हूँ। फिल्मों में देखते हो कोई स्लो मोशन कर रहा है, आ, कोई ऐसे बाल कलर कर रहा है, फटे जीन्स पहन रहा है, कुछ भी लाइक ये जो सारी चीज़ें हैं अजीब अजीब वाली चीज़ें, ये दिखने में अट्रैक्टिव लगती हैं और आप लोग इन्फ्लुएंस हो जाते हो इनसे और ये चीज़ें करने लग जाते हो। कोई मतलब नहीं कि आपकी एजुकेशन से क्या मतलब है। मतलब ये जैसे एक प्लेटफॉर्म होता है, फॉर एग्जांपल एक यूट्यूब है, आपको सिखाता है कुछ ना कुछ। बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म है जो कुछ ना कुछ सिखाने की कोशिश करते हैं, ये आपको सिखाता कम है, फालतू के काम ज़्यादा कराता है। और जो लोग मैच्योर ऑडियंस है, मैच्योर क्रिएटर हैं, जिनकी जैसे ठीक ठाक है, ठीक है, वो समझते हैं, जो चीज़ समझ के जो लोग जाते हैं वो अच्छा काम कर रहे हैं tiktok पे, उनसे दिक्कत नहीं है। लेकिन इसकी वजह से इतना ज़्यादा नेगेटिविटी फैल रहा है ना tiktok पे कि मैं आपको क्या बताऊं। और एक मैं आपको सही सही बताऊं, सिर्फ tiktok के बैन होने से आप क्यों खुश हो रहे हो? ये आप लोग देखते हो ना, बैटिंग करो, जुआ खेलो, गेम खेलो, पैसा मिलेगा, उसकी वजह से क्या होता है, आप लोग मतलब कई सारे लोग प्रमोट करते हैं, यूसी ब्राउज़र भी बहुत से लोग प्रमोट करते थे, ठीक है ना, अब बैन हो गया। तो होता क्या है कि ये लोग इसलिए प्रमोट करते हैं क्योंकि पैसा मिलता है। ये लाइफ में इन चीज़ों को ट्राई नहीं करते और आप लोग शॉर्टकट के चक्कर में इन चीज़ों के साथ चले जाते हो। ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में ऐड करवा के पैसे कमाती है, इन्फॉर्मेशन उठाती हैं, बहुत सारी अलग अलग तरीके हैं। तो जब तक कोई ट्रस्ट वाला सोर्स ना हो, उससे आप अर्निंग वाले काम भी ऐसे छोड़ दो। मैं भी इनको भी मैं चाहता हूँ बैन हो जाए जो यूजलेस एप्लीकेशंस हैं। और अगर आप tiktok को सिर्फ इसलिए बैन होके खुश हो गए हैं कि हाँ tiktok चाइनीज़ एप्लीकेशन था, इसको बैन होना चाहिए, सेम वैसी इंडियन एप्लीकेशन आ जाए जो यही काम होता हो जिस प्लेटफॉर्म पे, अगर आप ऐसा सोचते हो उसे support करोगे तो आप गलत हो। और ये कोई सोल्यूशन है बैन होना, और सिर्फ बैन होना सोल्यूशन नहीं है। मे भी कल को वापस आ जाए, वो नहीं आए तो बीगो लाइकी पता नहीं क्या क्या ये फलाने ढिमक्के जो हैं ना, ये सारी चीज़ें, इनसे इन्फ्लुएंस मत हो। अगर आपके अंदर कुछ कलाकारी है, अपने बाकी काम मत छोड़ो कि हाँ ये देखो फालतू काम करके पैसे कमा रहा है, मैं भी कमाऊंगा। ये सब चीज़ें अगर आप करोगे लाइफ बर्बाद हो जाएगी। एजुकेशन अगर आप कर रहे हो, कोई काम कर रहे हो, उसे कर लो, बाद में ये सब चीज़ें जब आपके अंदर खुद ही दिमाग बढ़ जाएगा, दिमाग आ जाएगा, मतलब आप बढ़ जाओगे तो आप इन चीज़ों को खुद ही समझ जाओगे यार, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। तो ये वीडियो थी ही आप जैसे लोगों के लिए जो लोग बिना वजह इन्फ्लुएंस हो जाते हैं और ये लोग आपका मजाक बनाते हैं। I hope मेरे कहने का आप मतलब समझोगे, इसका उल्टा मतलब निकालोगे तो मैं कुछ नहीं कर सकता कि हाँ भाई जो लोग एंटरटेनमेंट के लिए देखते हैं उनका क्या करें, वो सब देखो और बातें हैं, बताऊंगा दो घंटे लग जाएंगे। मैं I hate tiktok और tiktok ban होना सोल्यूशन नहीं है। tiktok जैसी किसी भी घटिया एप्लीकेशन को सबको बैन हो जाना चाहिए, चाहे वो इंडियन हो चाहे वो चाइनीज़ हो। हाँ, अगर वो कंटेंट अपने आप को वो प्लेटफॉर्म सुधार लेता है तो मैं उसे support कर सकता हूँ। इस वीडियो को share कर देना स्पेशली उन लोगों के साथ जो लोग जज नहीं कर पाते चीज़ों को कि क्या सही है क्या गलत है। शायद इससे एक दो लोगों पे भी असर पड़ेगा तो मेरा वीडियो बनाने का टारगेट कंप्लीट हो जाएगा। और मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में।